Welcome back आज हम लोग अपना third lesson स्टाट करेंगे Hindi second का तो third lesson क्या है हमारा किसका हिंदी second का ठीक है तो हमारा third lesson क्या है मांत्राएं, बिंदू और चंद्र बिंदू आप आज हम लोगों को पता चलेगा कि हमारी मांत्राएं क्या होती है बिंदू किसले हम लोग लगाते हैं और चंद बिंदू किसले लगाते हैं ठीक है अभी तक आप लोगोंने क्या पढ़ाता है नर्सरील की जी में केवल स्वर और रेंजन्ना और उससे शब्द बना रहे थे मिलाके तो वो शब्द कैसे बन रहा था उसमें मांत्रा हैं कैसे ल नहीं तो आ से कैसे शब्द बनता है जिसमें कोई मांत्रा को प्योग नहीं होता देखिए जैसे क्या है असे अद्रक इसमें मांत्रा है नहीं है फिर अगर खाली स्वर ही नहीं अगर वेंजन्न ये क्या है जा क्या आपका वेंजन्न है ये स्वर है क्या नहीं आप स्वर है जग क्या है वेंजन है लेकिन इसमें भी बिना मांत्रा के भी शर्ट बन सकते हैं ज़ल जग यह क्या हुआ है बिना मांत्रा के जिसमें कौन सा स्वार है क्या है कौन सा स्वार है तो मिलागे क्या होगा है जल जग अब इदर आईए फिर और से और कुंसा बन सकता है याप एक और आप बताए क्या बन सकता है क्या बना सकते हैं और कुछ अमर अजय यह क्या हो गया असे असे शब्द बने ना आप आईए सेकंड वालग क्या चलेंगे आ से आ से मांत्रा बनाएंगे आ से आप सबको माले में काल बन से मांत्रा बन सकती है आ से आप लोग खुजी पड़ जो आ से आम ठीक है तो फस्ट क्या है आ से आम फिर और क्या बन सकता है आग और क्या बना सकते है और क्या बना सकते है आप लोग बते हैं, क्या बना सकते हैं आसे, अब क्या चलेंगे आसे, आम, आग, और क्या बोल सकते हैं, जैसे हम किसी को आने के लिए बोलते हैं, क्या हम बोलेंगे, आना, जाना, तो यह क्या हो गया, आप से हो गया, अब किसी को हम लोग वेंजन में, इस मांत्रा का उपयो वेंजन में करेंगे, वेंजन में कैसे करेंगे, वेंजन में, जैसे देखिए, कौन सा बार्ण लोगी उच्छ कर सकते हैं, ख, कधन, आ, आ की मात्रा कौन सा लोगेंगे, ये, देखिए, कधन, आ की मात्रा, ये कौन सी मात्रा है, आ की मात्रा, तो क्या बना सकते हैं लोग, का कार कि आ प्रासे आ लगार कोणसी छाओ कार बंह से जे कांण कंंसी मात्र कहा हो कावम कंसी मात्र क् पえ कंं हिक्पाç कंसी मात्र कह लो we मात्र मिर्न इ, इ मतलब कौन सी इ, इ ये कौन सा है, छोटी इ, कौन सी इ है, छोटी इ है, तो इससे हम लोग क्या बनाते है छोटी इसे, बोले छोटी इसे क्या बन सकता है, इमली, और क्या बना सकते हैं, इमारत, ठीक है, अब इसी को, इस छोटी को हम लोग वेंजन मिलेंगे, ये सब हम क्या है स्वर हैं क्या है स्वर पता आपको ना और यह क्या है क्क्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्र क्या हो जाएगा बेंजल में कोई भी शब्द यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा जैसे द में लगाईगे द धन छोटी इ क्या हो जाएगा दिन दिबस क्या हो गया दिबस दिवाली अब इसे से एक और बड़ी कुनसी है यह बड़ी इकी मात्रा तो बड़ी की मात्रा अहां से लगाते है यह बेंजन के पीछे से लगाते है जिसको क्या करते है बड़ी यह कुनसी छोटी यह क्या लगता बेंजन के आगे से तो बेंजन के पीछे से बड़ी इसे क्या बनता है इख क्या बता है इख तो अब अगर इसको हम लोग किस में बताईए अब लोग किस में लाएंगे बेंजन में बेंजन में अगर लगाएंगे जिसे कर में लगा दिये तो क्या बन जाएगा बड़ी इसे? कील क्या बन जाएगा? कील और क्या बना सकते हैं? बताईए दोनों वर्ड बनाके ऐसे ऐसे आपको अलग-अलग पूरा वर्ड बनाना है समझ में आ रहा है? तो ये आज हमने पढ़ा दिया इतना मातरा है इसको आप लोग भ्यान से पढ़ें पेज नमबर 12 को अच्छे से रिड करके फिर पेज नमबर 13 में जितना आपको वो दिया गया है देखिए चितर देखता सही नाम चिंपकर लिखिए एक्सरसाइज दी गई है दी गई पहली पूरा करना है और यहाँ शब्द लिखना है तो इसको पुरा कंपिट करेंगे यह आपको हम्मत है और क्लास वक में इसको जरूर लिख दानेगे पुरा जैसे हमने लिख आप वैसे यह आप लो पुरा क्लास वक में इसको लिख दानेगे ओके, बाय, have a nice day